तो आज हम आए हैं उत्तर परदेश की राजधानी लखनव में लखनव में आज सुभई पहुंचाओं मैं तो लखनव में आने का कारण यह है कि यहां पर एक बहुत ही फेमस एट्रेक्शन बना हुआ है आज कल वो है लूलू मॉल जो ठीक मेरे पीछे है और काफी बड़ा मॉल है काफी चीजे इसके बारे में सुनी मैंने तो मेरे को हुआ कि मैं क्यों ना इतना कुछ सुन रहा हूँ उस मॉल के बारे में कि मैं खुद जाके देख किया हूँ उस मॉल को कि कैसा मॉल है तो आपको भी दिखाते हैं और खुद भी देखते हैं एक्स्प्लोर करते हैं इस लूलू मॉल को कल रात की ट्रेन थी मेरी तो रात को मैं नई दिली से चला था सुबे लखनव पोंच गया चार बाक स्टेशन पर उत्रा और उतरते ही मैंने होटल में रूम लिया रूम में रेडी हुआ रेडी होते सीधा ही मैं आ गया लुलू मॉल तो यह में एंट्रेंज गेट है लुलू मॉल का और काफी बड़ा बना हुआ है यह मॉल बार से ही बहुत बड़ा लग रहा है तो अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं यह मॉल कैसा है एंट्र करते ही कुछ इस तरह से नजा रहा है मॉल का जो कि बहुत ही शांदार है और उपर देखें वाव भई वाव क्या वाथ है क्या वाथ है बहुत शांदार मॉल है आगे सलते हैं और देखते हैं और क्या क्या है तो लेफ साइड से आगे बढ़ रहे हैं लुलू मॉल जो की संडे 10 जुलाई को खुला है 2022 और आज जो है तरीक 16 तरीक है Saturday जैसे जैसे आगे आ रहे हैं अट्रेक्शन और बढ़ती जा रही है लूलू मॉल के लिए बहुत ही शांदार सेलफी पॉइंट बना हुआ है काफी सारे लोग अपनी फोटो स्किच वा रहे हैं और आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि मॉल कैसा बना हुआ है मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है और काफी सारे ब्रांड्स के शोरूम है यहां पर शॉप्स हैं मतलब सारा ब्रांडिड है बिलकुल और काफी कुछ जो है ना अभी कमिंग सून है सुबह सुबह आए है अब शॉप्स खुल रही है अभी दीरे दीरे यह ग्राउंड फ्लोर का मैप है कहां से आप एंट्री कर सकते हो कहां से आप बार एक्जिट कर सकते हो मतलब किस शॉप पे जाना है कैसे जो भी सब कुछ दिखा रहा इसके अंदर और यह जो येलो वाल यह मेरे को मैप के अंदर बाकी चलते हैं एक्सलोर करते हैं और देखते हैं कैसा यह यह सगिंद सेल्फी पॉइंट है सेल्फी पॉइंट तो खेर कहीं भी खड़े होके आप फोटो खिचवासक तो सब अच्छा लग रहा है लेकिन जो स्पेशली अलग से बने हुए हैं का काफी लोग खड़े होके फोटो खिचा रहे हैं अपनी और यह जितने भी पेंट लगे हुए हैं सारे आर्टिफिशल है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया सेल्फी पॉइंट हर फ्लोर पर है हर जगा बने हुए हैं काफी लोग फोटो खीच रहे हैं और जूते कपड़े कुछ भी चाहिए हो सब कुछ है भी लेबल है इस मॉल में बहुत बड़ा मॉल है यह में एंटरेंज गेट से ग्राउंट फ्लोर पर ही चलते चलते सामने आओ तो सामने ही है डी कैथलैन ग्राउंट फ्लोर पर भी है फस्लोर पर भी है और काफी बड़ा शोरूम बना तो मॉल के अंदर जो मेन लूलू हाइपर मार्किट है और इसके अंदर काफी भीड लगी हुई है और यहां पे ओफर भी चल रहा है 60% आफ का अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं हाइपर मॉल हाइपर मार्किट बहुत ही बड़ा है बहुत ही बड़ा है यह तो यह ग्रॉसरी आइटम्स का सेक्शन है और काफी दूर तक बहुत ही बड़ा मॉल है या यह हाइपर मार्किट बहुत बड़ी है यह बहुत ज्यादा बड़ी मार्किट है यह वाई सेव अलग-अलग कंट्री के हैं न्यूजिलेंड यूएसे इतली साउथ अफ्रीका अलग-अलग कंट्री के सेव पड़े हैं और प्राइज आपके सामने है वाई सब्धियां भी एकड़म फ्रेश हैं और ये रेट लगे हुए इनके इंटरनेशनल लेवल का मॉल है ये लूलू मॉल जो है है इंटरनेशनल तो भाई काम भी इंटरनेशनल वाली हैं बहुत बढ़िया बना रखा इल्चेशनल फ्रोजन आइटम्स-वेज, नौनवेज, सब मिलती हैं ये सामने सलाट सेक्षन है ये चाट का सेक्षन है वेज़ फूड, नौनवेज़ फूड, बेकरी, सब रेडि आइटम्स भी मिलती हैं अगर आपको याँ पे खाने के लिए चाहिए इंडियन स्वीट भाई देशी मिठाईयां मिल रही है यहाँ पर जलेबी, शक्करपारे, गुड़ वाली मिठाई, लड़ू सब कुछ मिल रहा है वेच के अंदर भी रेडी आइटम्स के अंदर काफी बड़ा सेक्शन बना हुआ है जो चाहिए सब मिलेगा क्या बात है भाई यह स्वीट सेक्शन है काफी सारी मिठाईयां पड़ी हुई है प्रिय आइटम्स का अरिया यह आम, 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 आमी आम अच्छा जितना भी फ्रूट है, सारा फ्रेश है और बहुत अच्छा लग रहा है आई यह अलग-अलग कंट्री की खजूरे पड़ी हुई है जो डेट्स और उपर है उनके रेट्स साउदी अरफ इरान और आपका यूएई होट फूट, नॉन वेज एरिया, नॉन वेज काउंटर एरिये चिकन समोसा, मटन समोसा, सब कुछ अविलेबल है मिक्स यूर ओन फूट्स, साड़े तीन सो रुपे पर केजी कटे हुए फूट्स पड़े है जो आपको चाहिए, आपका जो मन है आप उसको मिक्स करवा के जितनी कौंटिटी चाहिए, आप ले सकते हैं भाई हम अपने लिए एक रेडी करा रहे हैं चोटा सा बाउल मिक्स बाउल जो फूट का तो आता तो आपको दिखाते हैं वेज ओ, नॉन वेज ओ, कुछ भी है बेकरी आइटम्स है जो भी फूट है वो आपको पैक करके देंगे यहाँ पे खाना अलाओ नहीं है कि आप हाइपर मार्किट के अंदर खाना स्टार्ट करतो तो यह पैकिंग करके आपको दे देंगे मैंने अभी फ्रूट लिया था तो मुझे पैक करके दे दिया उन्होंने यह आप यहाँ नहीं खा सकते बाहर जाके खाना फिश, लाम, छिकन यहाँ आपको रौ मिल जाएगा हाइपर मार्किट इतनी बड़ी मार्किट है कि आप कुछ भी सोचो कि मुझे यह चाहिए वो सब एविलेबल है यहाँ पे और मॉल तो बहुत ही बड़ा है तो चलते हैं अभी आगे और एक्स्प्लोर गएए सुबह जब आए तो बिल्कुल खाली खाली था अब धीरे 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 रश बढ़ता जा रहा है अब लगी है बहुत तेज भूख अब चलते हैं फूट कोट और कुछ खाते हैं और यह फूट भी खाते हैं यहां पर जो है सब ब्रांट्ज मिलते हैं कपड़े के जूते के और भी काफी सारी चीज़े हैं जो सब कुछ मिलता है और काफी एरिया अभी बंद है कमिंग सून कमिंग सून लिखा हुआ है भाई बर्गर कींग से ओडर कर दिया है बर्गर, राइस, कोक और अपना फ्रूट वाला बॉक्स की खोल लिया है तो करते हैं एंजोआए ठाते हैं और चलते हैं आगे जैसे जैसे दिन बीटता जा रहा है और क्राउड और बढ़ता है अब काफी भीड़ हो चुकी है माल के अंदर जब मैं सुबह आया था तो बिल्कुल खाली था और अब काफी भर चुका है कार्ड ले लिया है मैंने चलते हैं इंजोआए करते हैं गेम्स गेम्स देखके राह नहीं गया और अगर आप कार्ड लेते हैं दस अजार प्लस टेक्स तो आप बीस अजार रुपे की गेम्स खेल सकते हैं तो जिसमें की अजार रुपे आप यूज कर सकते हो और आप आगे चलते हैं इंजोआए करते हैं जिसमें बाई मॉल घुमते घुमते मेरे को भाई मिलें अनिल निशाद जी इनका भी व्लॉगिंग चैनल है तो प्लीज भाई लाइक, शेर, सबस्क्राइब, सब कुछ करो इनके चैनल पे और मैं आपने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा इनके चैनल का अनिल निसाथ ब्लॉक्स के नाम से है चैनल यहां पर जितनी भी गेम्स हैं इनकी कॉस्ट जो है 80 रूपीज, 100 रूपीज पर गेम है और जो स्विंग्स है, जूले हैं कोई 500 रूपे का है, कोई 100 रूपे का है तो ज़्यादा कॉसली नहीं है जिस हिसाथ से मॉल का नाम है या मॉल बना है उस हिसाथ से गेम्स जो है ज़्यादा कॉसली नहीं है इसका यह फंटूरा का उपर का इंटरेंस यह टेल फ्लाइंग हंटिंग हीरो इसको ट्राइ करते हैं जी हम बाई दिन सेटेड़े है सब फ्री होके घर से अपना हाथ चुके है अब पूरा भर चुका है मॉल बहुत ज़्यादा भीड हो चुकी है कोई राइड खाली नहीं है कोई गेम खाली नहीं है पूरा एक्दम से भर चुका है देखो पूरा मेरे पीछे देखो राशी राश है पी टॉप पर देखो बच्चा चड़ रहा है और उपर जिपलाइन चल रही है बहुत बढ़िया बनाया है मॉल वहला गेमिंग जोन भी बहुत अच्छा बना हुआ है उपर से फंटूरा का जो गेमिंग एरिया और श्रिंक्स का एरिया इकठा ही है लेकिन जो इसका एक बॉलिंग एरिया है वो अलग बना रखा है बिल्कुल अपोजिट साइड में इसका बॉलिंग एरिया यहां पर अलग बना हुआ कुछ इस तरह से है प्रस्ट फ्लोर के लूलु फैशन्स का बिए और श्रिंग फ्लोर के इलेक्ठानिक क्गर on a hè यह टीनों पलोर्च पे जो है मार्किंट अलंग यहां लूलू फैशन लू legg राशन लू ईल्यपर और लूलू की एलेक्ठानिक्स मौल बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा है, सब कुछ अविलेबल है लेकिन काफी हिस्से में अभी कमिंग सून के इस तरह से बैनर लगे हूँ है मतलब काफी हिस्सा अभी बंद भी है तो मौल आओ एक बार जरूर आओ, बहुत अच्छा मौल है लखनव शहर का सबसे बड़ा मौल, इवन नौर्थ इंडिया का सबसे बड़ा मौल बोला जा रहा है जब मैं सुबह आया था तो बिल्कुल खाली था मौल अब फुल बढ़ता जा रहा है धीरे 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 जीरे जैसे जैसे शाम होती जा रही है लोग आते जा रहे हैं और महौल बहुत अच्छा होता जा रहा है लूलू मौल में जा रही हैं और बाहर देखो बहुत सारे न्यूस चैनल वाले, पुलिस वाले, मतलब काफी सारी भीड लगी हुई है लोगों तो वीडियो को करते हैं यहां पे एंड आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगाओ तो लाइक करना, शेर करना, कमेंट करके बताना की वीडियो कैसी थी और कमेंट करके बताना की लूलू मौल कैसा था जो पूरे उत्तर परदेश का फेमस नौर्थ इंडिया का सबसे बड़ा मौल ओके बाई बाई लूलू मौल